नमस्कार मैं हूँ अमित पालित और इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर आपको बता दें जो की बहुती दुखत ख़बर है साल के सबसे बड़े रेल हादसे पर हमारी नॉन स्टॉप कवरिज जारी है ओडिस्सा के बाला सोर में भीचन ट्रेन हादसा हुआ है जहां तीन ट्रेन ऐसे टकराएं की 238 लोगों की जान चली गई 900 से जादा लोग घायल है और इस भयानक हादसे की जो तस्वीरे सामने आ रही है उसे देखकर मौत का आखड़ा बढ़ने की आशंका है सबसे पहले साथ से की आई एरियल तस्वीर आपको दिखाते हैं जिससे ड्रोन से लिया गया है जिससे आप समझ पाएंगे कि आखिरकार जिस जगे पर यह घटना हुई है वहाँ पर इस वक्त किस तरह की तस्वीर सामने आ रही है आपको यहाँ पर बोगया एक के उपर नजर आ रही होंगी आपको बता दें कि यह जो तस्वीर है यह बताती है कि एक दो नहीं बलकि तीन ट्रेने थी एक मालगाडी थी और दो पैसंजर ट्रेन थी जो आपस में तकराई है और देखिए पहली ट्रेन अपने ट्रैक पर देखिए पहली ट्रेन ये जो आपको नजर आ रही है यह है यह मालगाड़ी है जो यहाँ पर मौझूद है यहाँ पर स्टेशनरी थी यहाँ पर दूसरी जो आप्ट ट्रेन नजर देख और यह दोपर आप देखिए जिसे कोरमंडल एक्सप्रेस ट्रेन है जो की चनने से आती है वो ट्रेन इसके साथ टकरा गई यानि की पहले जो बैंगलूर से जो ट्रेन आई थी जो तीसरी ट्रेन है तीसरी ट्रैक पर आप देखने है इसकी पट्रिया इसकी जो बोगीज है वो पट्रियों पर बिखर गए जिसक आपसे हरानी की बात है जो तस्वीर आपको दिखाएंगे जिसमें आप देखना की जो एक इंजिन है इंजिन जाकर सीधा जो आपकी मालगाड़ी है उसके ऊपर चली गई तो यह देखिए पूरी एतिलंबी ट्रेन किस तरह से डीरेल हुई है तो तेज रफतार में थी और का से पहुची एंडियारिफ की टी में पहुची है और आप देखते रहें कि कितनी बोगियां इसमें डैमेज हुई हैं 200 से जादा लोगों की मौत यानि करीब करीब कई 2500 लोगों की मौत की आशंका इसमें जताई गई है अभी तक उसमें आप देखिए कि एक के बाद एक के जाद एक जो बोगिया है पूरी तरह से डामेज हो गई है और जादा तर जो बोगिया आपको यहाँ पर नजर आ रही है एक कोरोमंडल एक्सप्रेस आप देख रहे हैं जो चन्ने की ओर से हावरा की ओर जा रहे थी वो तेज रफ्तार में थी और उसने जाकर जो डिरेल ट्रेन के बोगियां इसको टक्कर मारी और जो इंपैक्ट हुआ इंपैक्ट के वज़े से सारी बोगियां बिखर गई और कुछ बोगियां जाकर जो इसके पास में मालगाडी है मालगाडी के उपर चली गई इस वक्त यहाँ पर देखी एक एक करके बोगियों को हटाया जा रहा है और कुछ जो यहाँ पर आपको बोगिया नजर आ रही है जो इस वक्त सीधी खड़ी है गनीमत है कि इसमें जो लोग थे वो बचे हैं लेकिन सबसे भयानक तो वो तस्वीर आपको नजर आएगी जब आप थोड़ा और आगे जाएगा जहाँ पर इंपक्ट हुआ था इंपक्ट के वहाँ पर आपको कोई भी बोगी साबुत नजर नहीं आएगी यानि कि पूरी तरह से मुड़ गई है उनके परखचे उड़ गई है क्योंकि इंपक्ट इतना ज़ादा था ये देखिए ये जो आपको तस्वीर नजर आ रही है इस वक्त यहाँ पर देखी एक दो तीन चार चार यहाँ पर बोगिया आपको पूरी तरह से आपस में इस तरह से तक्राई हुई नजर आ रही है और यही वज़े कि इतनी ज़ादा मोते हुई है और आप सोची कि एक एक बोगी में करीब करीब 72 सीटे होती है 72 पैसेंजर की जगए होती है आपस में यहाँ पर साथ में गिरी हुई है क्योंकि दोनों ही पैसेंजर ट्रेंस थी और दोनों ही आपको बता दे कि एक ही तरफ से ऐसा नहीं कि आमने सामने टक्कर हुई है दोनों ही ऐसे आ रही थी यानि कि हावडा की ओर जा रहे थी इस्टन बाउंड थी ट्रें साउट से आ रहे थी और एक का डिरेल होके पूरे की पूरी बोगियां साथ इसलिए आप देखी कि पैरेलल आपको दो दो बोगियां से साथ में नजर आएंगी फिर से आप तस्वीर देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि यह हाचसा जो है अपने आप में बहुत सरे सवाल खड़े करता है कि इस तरह की घटना आज तक कभी हमने देखी नहीं है आमने सामने की टक्कर लोगों ने देखी है कि बोगियां जो डिरेल में पड़ी हुई थे उसके तक्कर मारी और टक्कर के बाद जो इंपक्ट हुआ उसमें एक के बाद एक जो पीछी की सबसे फ्रंट बोगिस थी वो डैमेज हो गई पीछी की जो बोगियां वो भी पलट गई इसलिए आपको देखी यहाँ पर कुछ चार, पाच, लगबबग छे यहां बोगियां, कुछ बोगिया तो नजर नहीं आ रहे हैं कि लगबग छे बोगियां यहां पर देखिए, 6-7 बोगिया पूरी तरह से यहां में डैमेज हो गई हैं और यह जो डैमेज एरिया आपको नजर आ रहा है यही सबसे खतरनाक वो यहाँ पर आपको नजर आ रही है बोगी और इसी पर जाके जो इंपक्ट हुआ था तो इसलिए दोनों पैरलेल ट्रेन की बोगियां देखिए आपस में यहाँ पर एक दूसरे के साथ टकरा गई और इस तरह से मैंगल्ड होके यानि की जुड़के वहाँ पर ही रहे जिसके वज़े से हमाँ लोगों को निकालने में दिक्कत हो रही है और यह जो तस्वीर है यह बिल्कुल क्लियर कर देता है कि आखिर कार यह घटना किस तरह से हुई थी अभी जाच के बाद ही पता लगेगा कि इसलिए वज़े क्या रही है थोड़ी दिर पहले रेल मंतरी ने जो अफसरों और ड्राइवर से पूछताज के लिए बुलाया है और जिन लोगों को पूछताज के लिए बुलाया गया है उनमें सीनियर डिविजनल मेकानिकल इंजिनियर है सिविल इंजिनिरिंग के ट्रैक किसे जरुए जो लोग है सिगनल ऑफिसर है मालगाडी का ड्रा यह बताने के लिए आखिरकार हाथसा किस वज़े से हुआ है हमारे रिपोर्टर सुजीद दास लगातार ग्राउंड जिरो से हम तक रिपोर्ट पहुंचा रहे हैं इस भयानक टक्कर के बाद क्या हालात है और जो ट्रेन की एक-एक बोगी में इस वक्त क्या चल रहा है और सा देखे हैं देखिए ट्रेन का हालत मैं कोशिश कर रहा हूं बोगी का अंदर जातने की देखिए बोगी का हालत क्या है शायदी किसी को बाचने का उमीद इधर नहीं है यहीं से अभी जस्ट एक डेट बोडी फेन निकली है और इंडिया एक टीम और आर्मी दुनों लगतर काम कर रही है देखिए ट्रेन का हालत एक बड़ देखिए ट्रेन का उपर की पॉर्शन क्या हालत है नामों निशन नहीं है बोगी का मालगारी का थोड़ा तब भी देखने में ठीकी लग रही है देखिए क्या हालत है जस्ट अभी अभी यहीं से एक डेट बोडी लेके ग पर आप इन चार बॉड़ी कैसे हालत में परा हुआ है देखने में डल लग रही है किसी का पैर किसी का कमर किसी का हाथ सभी परा हुआ है मेरा सामने यह 4-5 अभी भी सब यहीं पर परा हुआ है कितना खतनत नजा रहा आप लेक्त देखिए इंडियारेप का टीम कोशिश कर रही है आरमी कोशिश कर रही है इसी को निकलने की तो आपने वहाँ से ग्राउंड जिरो से तस्वीर देखी और एक बार फिर से हम आपको एरियल तस्वीरों के जरिये समझा रहे हैं कि आखिरकार हाचसा कितना भयानक था किस तरह से हाचसा हुआ आप देखिए इतनी लबी ट्रेन और आपको यहांबर दो ट्रेने नजर आ र दिरेल हुई थी बताया जा रहा है वही ट्रेन है जो बैंगलूरू से निकलेती हावडा के लिए हावडा सुपरफास ट्रेन जो डिरेल हो गई और जो कोरमंडल एक्सप्रेस थी और जो शालीमार को चन्ने के बीच दोड़ती है यह ट्रेन जब आ रही थी यह उस डिरेल दिब्बों से टकरा गई और उसके बाद जो भयाना खासा हुआ उसी का नतीजा है कि 900 लोग घायल बताये जा रहे हैं और अभी अभी बता चल रहा है कि जो ताजा अभी तक अपडेट आ रहे हैं 238 लोगों की जान जा चुके है और जो बोगिस आप देखिए लंबी जो क बर्दस इतना बड़ा इंपक्ट था आपको हमारे संग्वादाता जो ग्राउन रिपोर्ट लगातार हम तक भेजने सुतिज दास उनकी एक और तस्वीर दिखाते हैं एक और रिपोर्ट आपको दिखाते हैं तो आप समझेंगे कि इस वक्त वहां पर फिलाल क्या चल रहा मैं अभी कॉरोमॉंडॉल एक्सप्रेस का सामने खरा हूं पीछे मेरा कॉरोमॉंडॉल एक्सप्रेस है जहां पर हस्व हुआ है और उसी का सामने मलवा किसी का कप्रा किसी का कप्र सब कुछ बिखर है मैं इहीं पर देख रहा हूं एक अधारकार्ट इसका नाम है सरज कुम को तरजबिट देखने के लिए हेल प्लाइन ने इसको पता मिले तो कोशिश करिए इसका नाम है सरच कुमार और देखिए बैंक बैंक की पासबोई किसी का किताब सब कुछ परा हुआ है किसी का कप्रा किसी का पैन किसी का बक्सा कोई कोई जागतरकर जाने की सब लेके जाने की कोशिश कर रही थी आलट ना खारप है सब皆さん के जानाकरा है शाइओ कोई जिंदा है वां कोई हॉस्पितल में हैं देखिए खाने का समान चिस्टि इस बिक्र actप्रा हुआ है ट्रेन का हम हाल नीचे जे कोशिश कर रहा हूं देखेने की क्या हालत है देखिए कि सभी विक्रा हुआ परा हुआ है ट्रेन बॉगी पलेट चुकी है मालगारी का मलवा सामने है हालत इतना खराप है देखने में डर लगता है करमूंडल एक्सप्रेस का एक बॉगी में हूँ देखिए इसका हालत क्या हालत है सभी समन फेका हुआ है कुछ नहीं है हालत बिक्रे हुआ है शायद सब लोग निकल गया है इस बॉगी में ज्यादा कुछ हुआ नहीं किन्तु इसका हालत बहुत ही खराप है सब विक्रे हुए है यह पट्री से बाहर चला गिया है किन्तु सभी ठीक है देखिए ट्रेन का बाहर का नज़रा इंडिया टीवी हर वक्त हर जगे डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर